हाई गाईज वेलकम टू मॉस्मी किच्चन मॉस्मी किच्चन में आप सब का स्वागत है आज मैं पान मुख्वास की रेसिपे लेकर आई हूँ जिससे पान लेड्डू भी कहते हैं लेकिन इससे मैं बिना पकाय ही बनाऊंगी जो हेल्दी टेस्टी और मुख्डोचक होगी रेसिपे अगर अच्छी लगे तो लाइक करें सभी के साथ शेयर करें तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आसान तरीके से पान लेड्डू को बनाते हैं यहाँ पर मैंने 500 ग्राम के करेब गुलकन ली हैं और कुछ चौप ये बादाम भी ली हैं गुलकन में चौप के बादाम को डाल दें अब दोनों को अच्छी तरह मिक्स कर लें पान खाने वालों के लिए तो ये लड्डू भाज आएगी क्यूंकि लड्डू में गुलकन की फ्लेवर और मिठास दोनों ही शामिल रहेंगी तो बस अब ये अच्छी तरह मिक्स हो गई है तो साइड में रख दें इसे यहाँ पर करीबन 6-7 पान के पत्तों को धो कर ले ली है मैंने अब एक चौपिंग बोर्ड लें पान के पत्तों को इकठा कर रूल कर लें अब एक चाकू से रफली चौप कर लें ये पान के पत्ते तो मेरे बागी चेकी ही है जिससे मैं इसी तरह की टिशिस बना कर यूज करती हूँ तो ये देखिए पीसेस में कट हो गई है ये छोटी वाली ग्राइंडर जाल लें और कटे हुए पीसेस को डाल दें अब करीबन 50 ग्राम कंडेंस्मिल्क डालें कंडेंस्मिल्क में दूद और चीनी दोनों ही होती है तो एक्स्ट्रा चीनी मैं यूज नहीं करूँगी वैसे तो पान की अपनी कलर होती है फिर भी थोड़ी सुंदर कलर आए लड़ू की इसलिए एक पिंच ग्रीन फूट करूँगी अब ढ़क कर बिना पानी मिलाए ब्लेंड कर लें तो बस अब ये पिस चुकी है अच्छी तरह देखिए फाइनली पिस कर लिक्विड टेक्शर आई है इसकी देखिए अब 200 ग्राम नारियल की बुरादा लेनी है हमें नारियल के बुरादे को एक मिक्सिंग बॉल में डाल दें अब इसे पत्तो के मिश्ण को भी डाल दें इसमें मैं चीनी, दूद या पानी एड नहीं करूंगी अब एक चमज से मिक्स कर लें ताजी नारियल हो तो हमें गैस में भून लेनी होती है फिर इसी तरह से पान के मिश्ण को देकर मिक्स करनी है चमज को रखकर हाथों को यूज करें तो मिक्स अच्छे से होगी और हातों का प्यार मिश्ण में टेस्ट लाएगी इस मिश्ण को आप फिलेम में सेककर घी डाल कर भी बना सकती है लेकिन उसमें पान की फिलेवर चली जाती है और मैं तो हमेशा से ही healthy ही बनाती हूं डिश्ज हातों से मिलाते हुए मिश्रन थोरी सक्त हो जाएगी ये देखे आटे की डो की तरह बनेगी ये राफली हमारी मिश्रन रेडी है अब हातों में एक ड्रॉप घींको लें और ग्रिस कर लें थोरे से मिश्रन को हातों की हतलियों में लेकर बॉल बनाएं फिर प्रेस करते हुए फ्लैट कर लें थोरे से गुलकन के मिश्रन को उगलियों में लेकर बीच में रखें अब उगलियों से साइट की पोजिशन को समेट कर मिला लें और हातों से प्रेस करते हुए निम्बू की शेप दें ये देखिए प्रेस करते हुए इसमूढ टेक्शल लानी है लड्डू की फिर हतेलियों में लेकर राउंड करें एक लड्डू बन गई है हमारे फिर थोड़े से मिश्यन को हाथों मिले फ्लैट करें गुलकन के मिश्यन को बीच में दें समेट लें पहले की तरह ही लड्डू बना ले प्रेस करते हुए अच्छे स्मूढ लड्डू होनी चाहिए हमारी तो बस सारे मिश्यन की पहले की तरह ही लड्डू बना ले आप बस पान, नारियल और कंडेंस मिल्क से ये लड्डू बनकर रेडी होगी हमारी बहुत ही जल्दी बन जाएगी ये इसे आप रात की डिजर्ट में भी रख सकते हैं ये लड्डू पान की शौकिन लोगों को तो लुभा देगी ये देखिए सारे लड्डू बनकर रेडी हैं बाहर से स्मूध होनी है अब थोड़ी नारियल के बुरादा और लें और लड्डू को एक एक करके कोट कर लें ताकि खाने में तो नारियल का एसास देगी ये और बाहर से सुन्दर भी दिखेगी सारे लड्डू को कोट कर ली हैं मैंने नारियल के बुरादा से 10 मिनिट फ्रीज में रख दी थी मैंने इन है एक प्लेट को मैंने 5 से सजा दी है अब सर्फ कर दे लड़ों को फ्रीज में रखने से अच्छी तरह से सेट हो जाती हैं ये सारे लड़ों को सर्फ कर दी है मैंने दिखने में तो शांदाय लग रही है खाने में भी टेस्टी होगी तो बस अब खाने की जल्दी है एक को तोर कर दिखाती हूँ आपको ये देखे अंदर की गुलकन की मिठास मन को लुभा रही है आप भी इसी तरह से पान के लड़ू को बनाएं और सभी को खिलाएं मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी अपने व्यूस कमेंट करें अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें सभी के साथ शेयर करें मेरी चैनल को सबस्क्राइब करें आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें थैंक्स पर वाचिंग आइस नई एजी और हल्दी रेसिपीज लेकर जल मिलेंगे